हादर नियदक जी, यहाँ चले गए लोहियाबादी, यह उन्डुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग अपने आपको लोहिया जी का बारिश कहते हैं और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे थे हाद लंबे चौड़े करनी के कोशिच कर रहे थे लोहिया जी ने नेरु जी पर गंबीर आरोप लगाया था और लोहिया जी ने कहा था और वो आरोप था कि जान बुचकर नेरु जी नौर्टिस का विकास नहीं कर रहे है जान बूच करके नहीं कर रहे है और लोयाजी के शब्दत है यह कितनी लापरवाई वाली और कितनी खतरनाग बात है लोहिया जी के शक्त हैं ये कितनी लापरवाही लापरवाही वाली और कितनी खत्मनाग बात है 30,000 स्क्वेर मिल से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके उसे हर तरह के विकास से बंचित कर दिया गया है ये लोहिया जिनने नहरु पर आरोप लगाया था कि नौर्दिश के लिए तुम्हारा रवहिया क्या है ये कहा था नौर्दिश के लोगों के रुदय को उनकी भावनाओं को आपने कभी समझने की कोशिश ने किये मेरे मंत्री परिशत के 400 मंत्री रात्री निवास करके और अकेले स्ट्रेट हेड़कॉर्टर पर नहीं है अब मैं स्वाइन परचाज बार गया यह आकड़ा नहीं है सिरफ यह साधना है यह नौर्दिश के प्रती समर्पन है आधनी और कॉंग्रेस का हर कामकाच राजनिति और चुनाव और सरकार के आसपासी गुंता रहता है जहाँ ज़N ज़्यदा सीटे मिलती हो राजनिति के अपनी खिच्चिवी पकती है तो वहान तो मजबुरन सही कुछ कर लिते हैं लेकिन नौर्थ इस्ट में लेकिन नौर्थ इस्ट में लेकिन नौर्थ इसमें देश सुन रहा है नौर्थ इसमें नौर्थ इसमें उनकी कोशिद रही कि जहां पर एकका दुक्ता सीके होती थी वो इलाके उनके लिए स्विकारिय नहीं थे वो इलाके उनको मंजूर नहीं थे उनकी तरफ उनका ध्यान नहीं था उनको देश के नागरी के रिते उनकी कोई संवेदरा नहीं थी आधनिय देख जी और इसलिए जहां एकका दुक्ता सीटे हुआ करती थी उसके पती सोतेला ब्यावार ये कॉंग्रेस के डी एने में रहा है पिछले कई वर्षों का इतिहाद देख लीजिए नौर्थ इस में उनका ये रविया था लेकिन अध्य जी मैं पिछले नौ साल के मेरे प्रयासों से कहता हूँ कि हमारे लिए नौर्थ इस हमारे जीगर का तुकड़ा आज मनिपुर के समस्याओं को ऐसे प्रस्तूत किये जा रहा है जैसे बीते कुछ समय में ही वहाँ ये परिस्तिती प्यादा कुई है को अमीद भै ने भी स्थार से बताया है समस्या क्या है कैसे हुआ है